Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, आपके पास gmail id तो ज़रूर होगी, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप एक नई gmail id बनाएं, लेकिन आप ये चाहते हैं कि मेरा जो भी डाटा है मेरी पुरानी gmail id का, जो भी उस पर मेल्स पड़े हैं वो मेरी नई वाली gmail id पे भी आ जाएं और जब भी कोई मुझे नया मेल आए वो मेरी इस नई gmail id पे आए। मतलब आप ये चाहते हैं कि आप अपनी पुरानी gmail id से नई gmail id पे स्विच कर जाएं और आपका जो डाटा है वो एज it is आपकी नई gmail id में आ जाए। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से अपनी gmail id को कैसे चेंज कर सकते हैं और अपने सारे डाटा को एज it is अपनी नई gmail id में कैसे आप ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेट कर लें ताकि आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो अपने मोबाइल फ़ोन से अपनी gmail id को चेंज करने के लिए, नई gmail id में स्विच करने के लिए आपको क्या करना है वो मैं आपको इसमें सिखाऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखना। तो हमें सबसे पहले एक क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। तो मैं इसमें क्रोम ब्राउज़र पे क्लिक कर लेता हूँ। इसके बाद हमें यहाँ पे सबसे पहले W W W dot Google dot com खोल लेना है। ठीक है, तो ये इस तरीके से खुल जाएगा और आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे लॉगिन किया हुआ है। हमें इन डॉट्स पे क्लिक करना है। आपको अपने जीमेल अकाउंट में लॉगिन कर लेना है। यहाँ पे मैंने लॉगिन किया हुआ है तो मैं यहाँ पे सिंपली जीमेल पे क्लिक करता हूँ। तो मैंने लॉगिन किया हुआ है तो ये ऑटोमेटिक मुझे मेरे मेल्स तक ले जाएगा। तो ये इस तरीके से खुल गया। अब आपको यहाँ पे ये एरो का निशान दिखाई दे रहा है। कई फ़ोनों में यहाँ पे थ्री डॉट्स होते हैं या थ्री लाइंस होती हैं, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको इसे डेस्कटॉप साइट का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसे इसमें कन्वर्ट कर लेना है। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ और ये मेरा डेस्कटॉप साइट में कन्वर्ट हो जाएगा, जैसा डेस्कटॉप पे दिखाई देता है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आपके सामने gmail id खुल जाएगी आपकी, आप देख सकते हैं यहाँ पे। ठीक है, तो यहाँ पे आपको ये, यहाँ पे मैं जूम करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे आपको ये सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है। तो आप इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसे खुल जाएगा, इसी पे विंडो इसकी एक्सप्लोर हो जाएगा ये। और यहाँ पे आपको सी ऑल सेटिंग्स का ऑप्शन दिखाई देगा।
आपको सिंपली सेटिंग वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, सी ऑल सेटिंग पे। उसके बाद आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरीके की विंडो ओपन हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पे आपको काफ़ी सारी सेटिंग्स यहाँ पे ओपन हो गई हैं। तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली मैं जूम करके दिखाता हूँ, ये सारी सेटिंग्स हैं, आप देख सकते हैं। तो आपको सिंपली ये फॉरवर्डिंग एंड POP इस वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने ये इस तरीके से ऑप्शन आ गया है यहाँ पे। तो यहाँ पे ये फॉरवर्डिंग के सामने आप देख सकते हैं ऐड ए फॉरवर्डिंग एड्रेस। तो जो आपने नई gmail id बनाई है वो हम यहाँ पे ऐड करेंगे। ठीक है, हमें सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है। ठीक है, इस तरीके से विंडो ओपन हो जाएगी। जूम कर लेता हूँ थोड़ा सा। ठीक है, जो तो हमारी नई ईमेल आईडी है जिस पे हम स्विच करना चाहते हैं वो हम यहाँ पे डाल देंगे। तो मैं यहाँ पे जल्दी से डाल देता हूँ उसे। ठीक है, मैंने यहाँ पे आईडी डाल दी है। अब इसके बाद यहाँ पे ये नेक्स्ट का ऑप्शन है, तो हम इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। तो इस पे क्लिक करके ही मैं जूम करके दिखाता हूँ आपको, ये ऑप्शन हमारे सामने आया है। ठीक है, तो हम यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। तो प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद ये हमसे कह रहा है ऐड ए फॉरवर्डिंग एड्रेस। ठीक है, एक confirmation code has been send to आपकी जो आईडी है नई वाली उस पर हमने एक कंफर्मेशन कोड भेज दिया है। ठीक है, तो आप वहाँ से वेरीफाई करें उसको। ठीक है, यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे और हम अपनी उस वाली आईडी में लॉगिन करेंगे। अब उस वाली आईडी में लॉगिन कैसे करोगे आप, तो आपको सिंपली अपने जीमेल पे जाना है। यहाँ से मैं बैक आ जाता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपनी gmail id ओपन कर ली है नई वाली, और यहाँ पे मुझे जीमेल टीम की तरफ से एक मेल भी आ गया है। ये कंफर्मेशन कोड है जो मैं वहाँ पे डालूँगा। ठीक है, तो मैं इसे इस पर क्लिक कर लेता हूँ, इसे ओपन कर लेता हूँ। तो मैं इस कंफर्मेशन कोड को वहाँ पे डालूँगा। ठीक है, तो मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ। तो इस कंफर्मेशन कोड वाले ऑप्शन में मुझे वो डाल देना है। तो मैंने उसे यहाँ पे फिल कर दिया है। उसके बाद मुझे यहाँ पे वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना है, तो मैं इस पर क्लिक कर दूँगा। तो ये वेरीफाई हो गया है। अब यहाँ पे ये फॉरवर्डिंग के सामने डिसेबल फॉरवर्डिंग आ रहा है, तो मैं इसे फॉरवर्ड वाले पे क्लिक कर दूंगा। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ये डॉट यहाँ पे आ गया। अब मुझे जितने भी मेल्स आएंगे वो सारे मेरे नई जीमेल पे आएंगी और जो भी मेरे पुराने मेल्स हैं उसकी ये कॉपी बना के मुझे भेज देगा। तो अब मुझे क्या करना है, नीचे यहाँ पे आपको सेव चेंजेस का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस सेव चेंजेस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है।
तो आपको ये ऊपर लिखा आ गया कि सात दिन के लिए नोटिस रहेगा, ठीक है, और आपके जो भी मैसेज है वो फॉरवर्ड कर दिए जाएंगे आपने जो भी नई ईमेल आईडी बनाई है। तो इस तरीके से आप mobile से अपनी gmail id को चेंज कर सकते हैं, एक नई आईडी बना सकते हैं, अपनी पुराने सारे डाटा को नई आईडी पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अब आपने आसानी से सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन से अपनी gmail id को चेंज कर सकते हैं और आपका सारा जो डाटा है वो आपकी नई gmail id पे आ जाएगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.